प्रेंट्स में हूँ आपका दोस्त फुरुआप चैनल का होस्ट दीनेश आज की अमारी पुरुआख है राजुबाई की फैमस बेल तो चलिए दोस्तों आज हम पुरुआख के जरिये जानते हैं राजुबाई की फैमस बेल का राज राजुबाई की बेल जो है मौडासा में जिल्ला सेवा सदन आप यहाँ पर देख सकते हो उसके बिल्कुल ही सामने है तत्वम आर्केड वहाँ पर यह राजुबाई की फेमस बेल मिलती है तो दोस्तों आप भी आईए और यहाँ पर विजिट करिए आपका नाम क्या है? राजु भाई अब कितने सालों से यह दिल्लेश कर रहे हैं? आठ साल हो गया है और आपका टाइनिंग क्या रहता है? सुबे नो से शांको पांच और यह सब आप दुख बनाते हैं? आज इक बनाते हैं? यह आइडिया आपको कैसे आया पेल बनाने का? पहले फादर करते हैं फादर लग्वक 30-40 साल हो गया है इसके बाद हमने पड़ाई लिखाई कि इसके माद इस्टार्ट है अब किकनी तरह की भिल बनाते हैं? अब यहां पे एक दो या तीन तरह से बनाते हैं एक रेगुलर हो गया एक चीज गया है मतलब काठे वाड़िया हो गया हो गया दना है तरह के मिल ग Casey मजें और यह एक मिक्स नमकेन जिर और यह गया शादरám सालै जोओ गल्याओ जीरा और नमक और ये हो गया साधनाम ये हो गया सलट इसमें प्याज ये रदनी आए और बीटे और ये हो गया रगड़ा और ये हो गया लाल मिर्ची वो लेसन वाली चटना इसको मिक्स कर देना है मिक्स करने के बाद लेट में प्रोको निकल देना है लेट में निकल लिया इसके उपर नाखेंगे आलो का मसाला ये डाल दिया मसाला ये हो गयी मिठी चटनी इसमें आएगा इमली का पाउडर खजूर और गुड़ इसके आगे है गरम मसाला ये आगे सलाट ये हो गया टमटर इसके आएगे नमकीन और ये हो गया इसके उपर दही और दोस्तों आपने राजुबाई की बनाए आने का राथ-जान दिया तो हम देखते भी कि दोनेचल बनाई है उसका स्वाद कैसा है इसमें तमाटर है नमकिन है रही है और चतनी में ये सब दे तो हम उसको चत्शी दे तो कैसा स्वादी इसका तो दोस्तरों इसका स्वार बहुत ही बढ़िया है मजे नहीं लगता है कि मोटसा में वह जाएगा और पीजिवार्गे की आपके नाश्ता हो जाएगा और यहां पर राजुबाई की बेल का निजिट की जिए थैंक्स पर वाचिंग्ग की जिए थैंक्स पर वाचिंग्ग की जिए थैंक्स पर वाचिंग्ग